एक बोस ने घर के पूरुव कैपटेंस को दिया था एक और मोका, कैपटेंस ही अपने लाम करने का इसी के चलते उन्हें करना था एक टास्च जहां उन्हें एक बॉक्स में बंद होगोकर बेठना था जो सदिस्य अंतक उस बॉक्स में बना रहेगा वो बनेगा घर का अगला कैप्टिन कैप्टिन सी के इस टास्क में अली गोनी ने सबसे पहले मानी हार और आ गए बॉक्स के बाहर अली के बाद राहुल संग हुए आर्गुमेंट के चलते एजास खान ने भी किया उनके प्रती निदित्वा कर रहेए पवित्र पुन्या को टास्क से बाहर टास्क में आखरी तक बने रहे जास्मिन भासिन और कविता कौशिक सूत्रों की माने तो दोनों भी 30 घंटे से भी जादा बिताया है बॉक्स के अंदर हमारी सूत्रों की माने तो आखिरकार बिग बॉस ने दे दिया था संचालक राहूल वेद्द की हातों फैसला जहार जैस्मिन और रुबिना की बीच कैप्टन चुन्ने का राहूल ने लिया कविता कौशिक का नाव चैनल पे दिखाए गए प्रोमो में निकीतामोली ये पॉइंट रखती हुई आ रही है नजर कि जास्मिन का बॉक्स हिला था और अगर राहूल ने नहीं किया इन बातों को कंसीडर तो वो करिंगी तमाशा तो वहीं जैसे ही राहूल ने अनाउंस किया कि कविता को विनर तो रुबिनाद लैक का भी फूटा राहूल पर घुसा और उन्होंने उठाया राहूल की संचालम पर कई सवार कविता के इस कैप्टेंसी के बाद घर का क्या होगा माहौल ये देखना होगा काफे दल्चिस्त विग बॉस से जुड़ी सारी अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले